Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। आप सभी के लिए परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को अच्छी सेहत बख्शे और आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएं। और अभी सुबह की चाय वगैरह पीने के बाद मैंने अपना साफ़ सफाई का काम शुरू कर दिया है। झाड़ू लगाने के बाद अब मैं पोछा लगा रही हूँ, क्योंकि अभी एक बार पोछा लग जाएगा तो फिर मैं नहा धो के अपनी रसोई को संभाल लूँगी। और वैसे भी जो ये झाड़ू पोछे का काम होता है ना, सच में एक बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज होती है। इससे पूरे शरीर की एक एक नस खुल जाती है। झाड़ू पोछा करने से शरीर का जो वज़न होता है ना, वो भी कम होता है और अपना काम भी खुद से हो जाता है। और वैसे भी मुझे तो अपने घर की साफ़ सफाई खुद से करना सच में बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि अगर मान लें हम किसी काम वाली को रखते हैं ना, तो ठीक है वो झाड़ू पोछा साफ़ सफाई करके जाती है, लेकिन जितनी लगन से, जितनी मेहनत से हम लेडीज़ें अपने घर को खुद से साफ़ करती है ना, उनसे तो बिल्कुल नहीं हो पाता है। मैंने तीन महीने लगा कर देखा है उसको, उससे पहले कभी भी मैंने किसी से काम नहीं करवाया था। तीन महीने बीच में लगा के देखा कि चलो मैं भी करवा के देख लेती हूँ, लेकिन मुझे कुछ खास अच्छा लगा नहीं। अपने आप से जो सफाई घर की होती है वो नहीं हो पाती है। और अभी अंदर पूरी साफ़ सफाई हो चुकी है, बस लास्ट ये बाहर का पोछा बच गया है। यहाँ का लगाने के बाद फिर मैं नहाऊंगी और आज अपने बाल भी धोऊंगी, क्योंकि कई दिन हो गए मैंने बाल नहीं धोए हैं। और सर्दियों में जल्दी जल्दी मैं बाल धोती भी नहीं हूँ। गर्मियों में तो हर चार दिन में, पाँच दिन में या कभी कभी तो तीन दिन में भी धुल जाते हैं, क्योंकि पसीना आता है गर्मी में तो। और सर्दियों में पसीना आता नहीं है, कुछ बाल लंबे हैं, इतनी जल्दी सूखते भी नहीं हैं। तो सर्दियों में तो मैं कम से कम आठ नौ दिन तो आराम से लगा देती हूँ, कभी कभी तो दस ग्यारह दिन भी हो जाते हैं। और अब की बार तो सच में ही दस से ग्यारह दिन हो गए हैं तब मैंने अपने बाल धुले थे। तो अभी एक बार ये साफ़ सफाई का काम कंप्लीट हो जाए तो फिर मैं नहाऊंगी, अपने बाल धोऊंगी, उसके बाद खाना बनाने की तैयारी करूंगी। और अभी नहा ली हूँ, बाल धो लिए हैं, काफ़ी गीले बाल हैं तो चुन्नी से लपेट लिया है, क्योंकि अभी देखो सुबह सुबह इतना तो टाइम है नहीं कि चलो थोड़ी देर के लिए धूप में बैठ जाऊंगी, बालों को सुखा के कंघी करके फिर मैं खाना बनाने की तैयारी करूंगी तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाऊंगी। इसलिए सोचा कि पहले अपने बालों को अच्छे से लपेट लेती हूँ, फिर रसोई के काम संभाल लेती हूँ, क्योंकि अगर बाल खुले रहेंगे तो कोई ना कोई बाल कहीं ना कहीं रसोई में गिर ही जाएगा, कहीं खाने में आ जाए तो खाने वाले का मूड बिल्कुल ख़राब हो जाता है। इसलिए बालों को बिल्कुल अच्छे से लपेट लिया है।
और अभी सबसे पहले तो मैं अपने लिए एक कप चाय बनाऊंगी। विशाल के पापा जी को एक गिलास दूध दूंगी क्योंकि उनको चाय नहीं पीनी है। एक तो उनके मुंह में छाले हो गए हैं, पहले भी हुए थे, दवाई वगैरह ली थी, ठीक हो गए थे, और कल से फिर बोल रहे हैं कि मुंह में छाले हो गए हैं। तो सुबह भी उन्होंने चाय वगैरह नहीं ली थी, मैं तो अब अपने लिए दोबारा से बनाऊंगी। तो मैंने चाय बनने के लिए रख दी है, तब तक मैं दही को भी भिलो देती हूँ क्योंकि काम ज़्यादा है और समय कम है, तो हाथ तो जल्दी जल्दी चलाने ही पड़ेंगे। खाली खड़े रहने से अच्छा तो ये है कि अपने काम समेट लेती हूँ। तो एक बार में मक्खन आता भी नहीं है, थोड़ी सी देर मैं इसको चला के और फिर इसको छोड़ दूँगी। फिर इसका थोड़ा सा एक टेम्परेचर सा लेवल में आ जाएगा ना, थोड़ी देर फिर चला दूँगी तो मक्खन जल्दी से इकट्ठा हो जाएगा। और अगर मान लिया एक साथ इसको लगातार मैं चलाती रहती हूँ ना, तो इसकी मोटर गर्म हो जाती है, तो इसके जलने का, ख़राब होने का डर बना रहता है। तो मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ, थोड़ी देर इसको चला के और छोड़ देती हूँ। एक तो इसकी मोटर ठंडी हो जाती है और फिर बाद में चलाती हूँ ना तो मक्खन जल्दी से ऊपर आ जाता है, तो दोनों काम अच्छे से हो जाते हैं। तो अभी इसको तो छोड़ दिया है। इधर मेरी चाय बन गई थी, तो चाय को मैंने छान के रख लिया है कि अभी काफ़ी गर्म है, तब तक साथ के साथ सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर देती हूँ। तो मैंने प्याज काट के और उनको लो फ्लेम पे भुनने के लिए रख दिया है कि प्याज भुनेगी, तब तक मैं बाकी की तैयारी कर लेती हूँ। और आज सुबह के खाने में बनाऊंगी पेठे की सब्ज़ी। एक पेठा होता पीले वाला और एक है ये हरे वाला गोल में, क्योंकि आजकल पेठे भी कई तरह के आ रहे हैं, लंबा है, गोल है, तो ये गोल में है ग्रीन कलर का। सब्जी इसकी काफ़ी स्वादिष्ट बनती है। थोड़ी सी और गर्मी शुरू हो जाएगी तब तो कच्चे आम आने शुरू हो जाएंगे, तो कच्चा आम डालने से तो इसकी सब्ज़ी और भी बेटर बनती है, लेकिन आजकल तो नहीं है। टमाटर डाल के बनाऊंगी तो फिर भी अच्छी बनेगी। प्याज डाले हैं और प्याज जब आधे से ज़्यादा भुन जाएगी ना तो थोड़ी सी मेथी भी डाल दूंगी। मेथी से इस सब्ज़ी का जो स्वाद होता है ना सच में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और मेथी तो वैसे भी हमारे पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। अभी इनको छील लेती हूँ, धीरे धीरे प्याज भुनेगी, फिर धो के साथ के साथ वहीं पे खड़े होके काट लूँगी, क्योंकि इसको छीलने में भी तो टाइम लगेगा। छील के धो धा के सारी चीज़ें साथ के साथ मैंने तैयार कर ली हैं। और ये इसमें मैंने थोड़ी सी मेथी डाल ली है और मेथी से सब्ज़ी सच में काफ़ी अच्छी बनती है ये वाली। और अभी साथ के साथ इसको काट लूँगी। तो काम भी कर लेती हूँ रसोई के, क्योंकि अभी खाना भी बनाना है और सब काम कर लेती हूँ। आप सबको एक सुंदर सा भजन भी सुना देती हूँ, क्योंकि रसोई का काम भी हो जाएगा और भजन भी हो जाएगा।
मन मेरे नाम सुमर ले, या एक दिन पल में परले हो जा रे। मन मेरे नाम सुमर ले, या एक दिन पल में परले हो जा रे।
क्यों करता है मेरा मेरा, कौन बता दे जगत में तेरा। क्यों करता है मेरा मेरा, कौन बता दे जगत में तेरा। यो चिड़िया के सारे न बसेरा, कोई दिन बासा कर ले रे। एक दिन पल में पर ले हो जरे मन मेरे नाम सुमर ले रे। कोड़ी कोड़ी रे माया जोड़ी, बन बैठा रे भाई लाख करोड़ी। कोड़ी रे कोड़ी माया जोड़ी, बन बैठा रे भाई लाख करोड़ी। तेरा संग चाली ना माया जो जोड़ी, तू कोए तसु क्रम कर ले रे, मन मेरे नाम सुमर ले रे। एक दिन पल में पर ले हो जा, मन मेरे नाम सुमर ले रे। पांच इंदरी करे खिलाड़ी, न मैं भटके नर और नारी। पांच इंदरी करे खिलाड़ी, न मैं भटके नर और नारी। धर्मराज की मार करारी, तू इन नए बस में कर ले रे, मन मेरे नाम सुमर ले रे। एक दिन पल में पर ले हो जरे, मन मेरे नाम सुमर ले रे।
धन सतगुरु। तो फ्रेंड्स, आप सबको ये भजन कैसा लगा आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और ये जो हमारा मन होता है ना, सच में बहुत ही भागता रहता है, ना ये भजन करने देता है, ना ये मंदिर जाने देता है, ना ही ये चैन से बैठने देता है। सारे फसाद की जड़ ही इंसान का मन होता है। अगर मन बस में आ जाए ना तो बस फिर तो परमात्मा को पाने में देर ना लगे। तो ये देखिए, इधर मैंने गाय माता की रोटी बना दी है। और आज विशाल, अनुज, अनुज के पापा जी की इच्छा है कि चूरमा बना दो। बाकी अनुज के लिए तो मैंने कल भी बनाया था, लेकिन आज फिर से अनुज कहने लगा कि मम्मी रोटी खाने की इच्छा नहीं, आज फिर से चूरमा बना दो। तो कल तो अकेले अनुज के लिए बनाया था, आज मैं इन तीनों के लिए बना रही हूँ। तो रोटियां तो मैंने चार पांच ही बना के रखी थी कि चूरमा खाने के बाद किसी का मन करे एक रोटी खाने का सब्जी के साथ में तो बना देती हूँ। बाकी अगर ये सुबह सुबह मुझे बोलते हैं ना कि चूरमा बना देना तो मैं सब्जी ना बनाती, फिर उसको रहने देती। लेकिन फिर बाद में इनकी इच्छा हो गई कि चूरमा बना दो, तो सोचा कि चलो सब्जी शाम के टाइम पे काम आ जाएगी, जिसको जितनी खानी होगी खा लेंगे। तो अभी चूरमा बना देती हूँ और चूरमा बना रही हूँ शक्कर के साथ, क्योंकि शक्कर में जो हम चूरमा बनाते हैं ना, सच में ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और वैसे अगर एक अलग से रोटी बनाने वाला हो ना और दूसरा साथ में चूरमा बनाए तो जल्दी से बन जाता है, लेकिन खुद से रोटी बनाओ, उसमें शक्कर रख रख के ढकते जाओ तो रोटी ना थोड़ी सी ठंडी हो जाती है, फिर चूरमे को मसलने में टाइम लगता है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन चूरमा तो वही होता ही मेहनत का है, बिना मेहनत के तो चूरमा बनता नहीं है। और हाथों से जब हम इसी तरह से मसल के जो चूरमा बनाते हैं ना, सच में ये चूरमा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया देसी घी और शक्कर का हमने चूरमा बना लिया है। तो आप सब भी आइए और दही के साथ चूरमा खा लीजिए। वैसे अगर ये पहले बोलते हैं ना तो शायद मैं दाल बना देती, क्योंकि दाल, दही और चूरमा इन तीनों का तो एक अलग ही मेल होता है, खाने में बहुत अच्छी लगती हैं। तो सबके लिए चूरमे के लड्डू बना देती हूँ, आप सब भी आइए और चूरमा खा लीजिए। तो अभी ये रसोई का काम मेरा कंप्लीट हो जाएगा तो फिर मुझे बाकी के काम भी संभालने हैं। तो आइए और चूरमा खा लीजिए। और ये देखिए अभी दोपहर के साढ़े बारह बज चुके हैं और बालों में कंघी करने का टाइम मुझे अभी तक नहीं मिला है, क्योंकि काम बहुत सारे हो जाते हैं, अकेले मैनेज करना भी मुश्किल हो जाता है। और फिर मैंने सुबह देखा कि आटा काफ़ी कम बच गया है, मुझे कनक भी साफ़ करनी थी, तो सोचा बालों में कंघी बाद में ही करूँगी, पहले गेहूँ साफ़ करके और कट्टे में डाल के रख दूँगी। जैसे विशाल के पापा जी को टाइम मिलेगा तो फिर ये आटा पिसवा के ले आएंगे। और मान लिया अब मैं कंघी करके और नीटिंग का काम करने के लिए बैठ गई तो फिर मुझे खुद भी आलस हो जाएगा और लगे हाथ कोई काम हो जाए तो हो जाए, इसीलिए बैठ गई कि चलो गेहूँ साफ़ कर देती हूँ। और फ्रेंड्स ये आज की वीडियो अगर कहीं से भी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय। खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए।